और आप देखे हमारी खास पेशकश युद्ध बनाम युद्ध सीदे अमरिका से बोला भारत नो से बेनकाब कर दिया रहरी हैस्ट जेनरल असेम्ब्ली विटनेस्ट सच मिस्यूस रादर अब्यूस अब्यूस अपरचुनिटी तो रिफ्लेक्ट लुद्ध से रे मतश से बीपड़ यूस तैस्ट्री टेखेश च्यूस प्रच्वर्ट अप्राइब तेपा प्रश प्रच्त बाप, ल्यूस सप्राइब यूर्ट अफ्यूस अब्यूस एप्यूस ऑ्रेव स्पूर्ट इंड अट अट्रेंज सच्छ zaczy विण कि अवारे लिएन प्रहत अपरी श्राव स्वेंड आव जैंड जया कि अवार डिट बेजारी जारे विस्ट करणे चार्जने का सिक्सफिताइ लिए। कि लिए अवड़े यप्रियोर्य कि आवे टेस्पैस्ट सथींग। रिछ स्वोड, रॉड पर नॉड पसि जए इनसी रिजय होो अट्वidad सिप्वेश कर दिन्हूंश आटोड कल वस्षिन्हों सокिवेश्ख Mah bald Pacman प्रीमिन्सर इम्रान कान्स फ्रहत कालिज असा फ्रिक्स्मेंस्शन, अट सटे इंश्मेंसिशन अट श्रिक्स्मेंसिप कान्सिया। अविंध कि अव्निस्ट फ्लिडति अग्नाड 001Wait you catch nesamu, प्रीमिनस्टर जब्सक्टोंटव औरोप्स साथ चाहिए पहले हैं लाइन लगव इनदर चाहिए जिन्देट पाकस्ता है व्रोब खुश्प्सक्तांव मेंध टुश्ख्सका किना पाकस्ता है कि अबने लोगेंट चाहिए. by the UN as of today will Pakistan acknowledge that it is the only government in the world that provides pension to an individual by the UN in the al qaeda and daesh sanctions list can Pakistan explain why aún here in New York its premier bank the Habib bank had to shut shop after it was fined millions of dollars over terror financing irreversibly so the citizens of India do not need anyone else to speak on their behalf least of all those who have built an industry of terrorism from the ideology of hate सईयुक्त राश्ट महासभा में प्रधान मंत्री मोधी ने एक वर्ल लीडर की तरह अपनी स्पीच दी करीब अपने 15 मिनत के भाशन में उन्होंने बता दिया कि भारत दुनिया के लिए कितना महत्पूव है उन्होंने ये भी बताया कि भारत की तरक्की ही दुनिया की खोश सब्सक्राइब आइए आपको दोनों की स्पीच दिखाते हैं और समझे कितना फर्क है हम उस देश के वासी है जिसने दुनिया को युद्ध नहीं बुद्ध दिये हैं शांती का संदेश दिया और इसलिए हमारी आवाज में आतंक के खिलाब दुनिया को सतर्क करने की गंबीरता भी है और आक्रोश भी हम मानते हैं कि एक किसी एक देश की नहीं बल्कि पूरी दुनिया की और मानवता की सबसे बड़ी चुनोदियों में से एक है आतंक के नाम पर बटी हुई दुनिया उन सिध्धानतों को ठेश पहुचाती है जिनके आधार पर युएन का जन्म हुआ है और इसलिए मानवता की खाति आतंक के खिलाब पूरे विश्व का एक मत होना एक जुट होना मैं अनिवारिय समझता सवा सो साल पहले बारत के महान अध्यात्मिक गुरू स्वामी विवेकानन जी ने अमेरिका में शिकागो में वर्ल पार्लेमेंट आफ रिलीजन के दवरान विश्व को एक संदेश दिया था ये संदेश था हार्मनी एंद पीस और नॉट डिसेंशन विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र का आज भी अंतरराष्ट्रिय समुदाय के लिए यही संदेश है हार्मनी एंद पीस इसमुदा जया विए, इसमुदा है दी सिभ्या है क्रिशा आज चाहिए नहीं। इसमुदाब चाहिए था है वार्मनी एष्वाद के रेध़ टेर्मन व्यव के लुदा है यह प्र प्राभ चाइना दक्ष्ट इस्वात है And my belief is, la la ila illa, there is no God but one. And we will fight. And when, and when, and when, and when a nuclear-armed country fights to the end, it will have consequences far beyond the borders. It will have consequences for the world, which is why I repeat I am here. बारत हजारो वर्ष पुरानी एक महान संस्कृती है जिसकी अपनी जीवन परंपराएं हैं जो वैश्विक सपनों को अपने में समेटे हुए हैं हमारे संस्कार हमारी संस्कृति जीव में शीव देखती है इसलिए हमारा प्रान तत्व है कि जन भागीदारी से जन कल्यान और ये जन कल्यान भी सिर्फ भारत के लिए नहीं जग कल्यान के लिए हो जन कल्यान से जग कल्यान और तभी तो हमारी प्रेरणा है सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और ये सिर्फ भारत की सिमाओं में सिमित नहीं है हमारा परिश्रम न तो दयाभाव है और नहीं दिखावा ये सिर्फ और सिर्फ कर्तव्य भाव से प्रेरीथ है हमारे प्रेयास एक सो तीस करोड भारतियों को केंद्र में रख कर हो रहे हैं लेकिन ये प्रेयास जिन सपनों के लिए हो रहे हैं वो सारे विश्व के हैं हर देश के हैं हर समाज के हैं इस्लाम फोगा है से नाइन एवन इस नाइन इस नोड़ा है. रुट अप्श मत्यूश्स लीजिए भींशने ऊज़ता। तो यह उन्ना से पधूते हैं. उन्ह फोगेशित तेने एवर रखा इस्लाम एक दृष्ट हैं. उन्हें इस्लामों एक गार्व मुसलिम्मा याज़ा था किता देखार, पूस्पार प्रचाइ लिए प्रोचों, लिए लिए टीडिशी एखार, तो प्रचोंच रखार प्रवार भीप। इक्वेट टेरिस्म विद इस्लाम, इस्लामिक टेरिस्म.